नमस्कार, मैं Advocate Dhanwani बात करता हूँ कानून की। आज हम बात करेंगे release deed के बारे में, जिसे haq tyagpatra भी कहा जाता है। आज के टॉपिक को हम चार पॉइंट में कवर करेंगे। पहला, release deed यानी haq tyagpatra क्या होता है। दूसरा, कौन सी प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करने के लिए haq tyagpatra यानी release deed बनाया जाता है। तीसरा, release deed कौन बना सकता है और किसके पक्ष में बनाई जा सकती है। चौथा, release deed को कब sale deed मान लिया जाता है। पहले बात करते हैं release deed यानी haq tyagpatra क्या होता है। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, किसी हक या अधिकार को त्यागने या छोड़ने की बात कही जा रही है। जब किसी संपत्ति में दो या दो से ज़्यादा सह हिस्सेदार यानी को शेयरर हों और उनमें से कोई हिस्सेदार अपने हिस्से की संपत्ति किसी दूसरे हिस्सेदार के पक्ष में त्याग देता है, छोड़ देता है और उसके बदले कोई प्रतिफल यानी परचेस कंसिडरेशन उससे नहीं लेता है, तो उसे हक त्याग कहा जाता है। संपत्ति का हक त्याग करना एक कानूनी प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए जिस दस्तावेज या डॉक्यूमेंट को बनाया जाता है उसे ही release deed यानी haq tyagpatra कहा जाता है। इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 की धारा 17 के अनुसार release deed को पंजीयन कराना अनिवार्य है। अगर आप release deed बनाते हैं और उसका पंजीयन नहीं कराते हैं तो वह नल एंड वाइड हो जाती है, शून्य हो जाती है। किसी भी संपत्ति को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र करने के लिए बहुत सारे माध्यम हैं, बहुत सारे तरीके हैं। Release deed भी उनमें से एक तरीका है संपत्ति को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र करने का। क्योंकि release deed बनाते समय उसमें खर्चा बहुत कम आता है, इसलिए हर व्यक्ति चाहता है कि release deed के जरिए ही संपत्ति को ट्रांसफ़र किया जाए। लेकिन सभी प्रकार की संपत्तियों को release deed के जरिए ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। जिस संपत्ति में दो या दो से ज़्यादा हिस्सेदार हों और वह संपत्ति हिस्सेदारों को या तो विरासत में प्राप्त हुई हो या फिर उत्तराधिकार में, जो ये दो शर्तें पूरी करती हैं संपत्तियां, उन्हीं संपत्तियों को केवल haq tyagpatra के जरिए ट्रांसफ़र किया जा सकता है, किसी और को दिया जा सकता है। इसे एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए आपको कोई प्रॉपर्टी अपने दादा परदादा से पैतृक संपत्ति के रूप में प्राप्त हुई है और उस संपत्ति में आपके साथ-साथ आपके पिता, चाचा और दूसरे सह हिस्सेदार भी हैं। ऐसे में अगर आपके पिता अपने हिस्से की संपत्ति को आपके पक्ष में त्यागना चाहते हैं या आपको देना चाहते हैं, या फिर आप अपने हिस्से की संपत्ति अपने पिता के पक्ष में त्यागना चाहते हैं या उन्हें देना चाहते हैं, तो release deed के जरिए आप ऐसा कर सकते हैं। इसी तरह अगर कोई संपत्ति आपको अपने पिता से उत्तराधिकार में प्राप्त हुई है और उस संपत्ति में आपके अलावा आपके भाई, बहन और माता का भी हिस्सा है, ऐसे में अगर आपकी माता अपना हिस्सा आपको देना चाहती है या अपना हिस्सा आपके पक्ष में त्यागना चाहती है, या फिर आप अपना हिस्सा अपनी माता के पक्ष में त्यागना चाहते हैं, तो release deed के जरिए आप ऐसा कर सकते हैं। Release deed एक बेहद ही आसान और सस्ता तरीका है अपनी संपत्ति को किसी दूसरे के पक्ष में ट्रांसफ़र करने के लिए। लेकिन release deed की पहली शर्त यही है कि उसमें बिना प्रतिफल के ही आप अपना हक त्यागेंगे।
जैसे ही प्रतिफल लेकर के अपना आप हक त्यागते हैं तो वह release deed की जगह sale deed मानी जाएगी। उसे सवाल ये भी बनता है कि release deed कौन बना सकता है और किसके पक्ष में release deed बनाई जा सकती है। Release deed केवल और केवल सह हिस्सेदारों के बीच में ही बनाई जाती है। देने वाला भी हिस्सेदार होता है और लेने वाला भी हिस्सेदार होता है। इसका मतलब अगर आप अपने हिस्से की संपत्ति किसी दूसरे व्यक्ति को देना चाहते हैं जो उस संपत्ति में हिस्सेदार नहीं है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। मान लीजिए आपको कोई संपत्ति अपने पिता से उत्तराधिकार में प्राप्त हुई और उसमें आपके भाई, बहन और माता हिस्सेदार है, लेकिन आप अपने हिस्से की संपत्ति अपने चचेरे भाई या ममेरे भाई को हक त्याग के जरिए देना चाहते हैं, तो आप ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उनका उसमें कोई हिस्सा नहीं है। अब हम बात करते हैं release deed को कब sale deed मान लिया जाता है। दरअसल haq tyagpatra बनाते समय किसी भी प्रकार का कोई भी प्रतिफल नहीं लेना चाहिए। अगर आप अपना हक त्यागते समय किसी दूसरे के पक्ष में हक त्यागते समय कोई भी प्रतिफल ले लेते हैं तो फिर वह हक त्याग नहीं कहलाता है, बल्कि विक्रय कहलाता है। इसलिए release deed बनाते समय release deed में किसी भी प्रकार का प्रतिफल नहीं लिखें, अन्यथा उसे sale deed मान लिया जाएगा। अब हम बात करते हैं release deed बनाते समय release deed में कौन-कौन सी बातें लिखी हुई होनी चाहिए। Release deed में जो व्यक्ति अपना हक त्याग रहा है उसका नाम, पिता का नाम और पूरा पता होना चाहिए। इसी तरह जिसके पक्ष में संपत्ति का त्याग किया जा रहा है उसका भी नाम, पिता का नाम और पूरा पता होना चाहिए। जिस संपत्ति का त्याग किया जा रहा है, मतलब जिस संपत्ति में अपने हिस्से को आप त्याग कर रहे हैं, उस संपत्ति का पूरा विवरण भी release deed में होना चाहिए। इसके अलावा आपका और जिसके पक्ष में आप संपत्ति त्याग रहे हैं उसका इस संपत्ति में किस प्रकार से हिस्सा बनता है और कितना हिस्सा बनता है वह आप स्पष्ट जरूर लिखें। कई बार संपत्तियां इस प्रकार से होती हैं कि उन्हें नक्शे के जरिए ही बताया जा सकता है कि कौन सा हिस्सा किसके हक में है या कौन सा हिस्सा किसके पास है। ऐसे में नक्शा भी तैयार कराना हो तो नक्शा तैयार ज़रूर करवाना चाहिए। सारे डॉक्यूमेंट तैयार कराने के बाद सब रजिस्ट्रार के दफ्तर में इसे registration के लिए ज़रूर पेश करना चाहिए और registration होने पर ही हक त्याग कंप्लीट माना जाता है। और एक बार संपत्ति अगर आपके पक्ष में हक त्याग के जरिए आ जाती है तो आप संपत्ति का म्यूटेशन भी अपने नाम खुलवा सकते हैं। आज मैंने आपको haq tyagpatra के बारे में अधिकतम जानकारी दे दी है। इसके अलावा भी अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। मेरा प्रयास रहेगा कि मैं आपके सारे सवालों का जवाब जरूर दूं। सो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।